तो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel technicalwithsas में। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है वो ITI 2023 के जो एडमिशन एडमिशन आप लोगों का होना है उसके ऊपर होने वाली है कि 2023 में आईटीआई का एडमिशन कब से शुरू होगा, आपके Form kab ayega और Form आने के बाद आप कैसे उसको अप्लाई कर पाएंगे और आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए उस टाइम पर, वो बारे में हम आज बात करने वाले हैं। दोस्तों दोस्तों अगर बात करें ITI admission जो 2023 है, तो 2023 जो है आप लोग को पता है कि अभी हाल ही में बोर्ड के सारे एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं, चाहे वो टेंथ का हो या फिर वो ट्वेल्थ का हो। तो टेंथ और ट्वेल्थ के जो है एग्ज़ाम जो है ख़त्म हो चुके हैं आप लोगों के। और एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद जैसे ही रिजल्ट इसका आएगा उसी दरमियान आप लोगों का जो है आपका Form जो है आ जाता है। बात करें आपके जो Form आने का, जो इस बार एक नोटिफिकेशन जो है जारी हुआ था, तो इस बार जो Form आपके आने वाले हैं दोस्तों जो है मई, क्या बोला जाता है, मई के लास्ट में, मई लास्ट या फिर मई लास्ट या फिर जून के जून के फर्स्ट वीक में आ जाएंगे। क्योंकि आपका जो एंट्रेंस आपका जो एंट्रेंस एग्जाम हो इसमें तो होता नहीं है दोस्तों। इसमें जो आपका एडमिशन होता है वो मेरिट बेस पर होता है। और मेरिट बेस पर होने के साथ साथ दोस्तों जब आपका रिजल्ट आएगा टेंथ का या फिर ट्वेल्थ का, तो आप लोग तो है तभी इस Form को भर पाएंगे। अगर बात करें आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन, तो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो होती है दोस्तों ITI Form भरने की वो टेंथ होती है। तो जब तक आपका टेंथ का रिजल्ट नहीं आता है, तो जब तक आपका टेंथ का रिजल्ट नहीं आएगा तब तक आपका Form भरने का कोई चांस नहीं है। तो आपके टेंथ के रिजल्ट का वेट किया जाएगा। और रही बात आपके Form आने की, तो आपका Form जो है दोस्तों मई या जून में आएगा दोस्तों। और रही बात आप तब तक क्या करना है आप लोगों को, आप अपना जो है कोई भी डॉक्यूमेंट जो आपका आय जात निवास ये सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं आप इसको कंप्लीट कर लीजिए। आप जिस कैटेगरी से हैं, जैसे O B C, O B C हो गए, एस सी हो गए, एस टी हो गए, ई डब्ल्यू एस हो गए, तो ये ये जो कैटेगरी के लोग हैं ये अपना जो है अपना कैटेगरी का सर्टिफिकेट बनवा लेंगे। और रही बात O B C, S C, S T वाले अपना सेंट्रल का जो है बनवाएंगे, क्योंकि जो है वहाँ पर लगता सेंट्रल का है, क्योंकि सेंट्रल का आप बनवाए रहेंगे तो आपके लिए ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टेट का तो कहीं कहीं लेता नहीं है, तो इसलिए आप लोग सेंट्रल का अप्लाई कर दीजिए। और रही बात आपका जैसे ही हाई स्कूल का रिजल्ट आएगा तब आप Form को आसानी से भर पाएंगे। वैसे रही बात अपीयरिंग में भी भरा जाता है, लेकिन अगर Form की बात करें तो आपका Form मई और जून में जो है आने वाला है। तो दोस्तों Form से जुड़ी हुई ये सारी जानकारी है। दोस्तों आईटीआई से रिलेटेड हम ऐसी सारी बहुत सारी जानकारियां आप लोगों के लिए लेकर आते हैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों अगर ये छोटी सी जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी नोटिफिकेशन के लिए, क्योंकि हम आप लोग के लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। अगर आपको कोई क्वेरीज़ है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, हम उस पर जो है वीडियो ज़रूर आप लोग को प्रोवाइड करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।